Welcome to track with SAH. दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं UPSSSC के बारे में। UPSSSC आयोग में मीटिंग जारी आज ही कल में जारी करेगा एक भर्ती का OFFICIAL NOTICE. तो कौन सी भर्ती होने वाली है और किस संबंध में ये नोटिस होगा, किस भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी दी जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, पूरी बात समझ में आएगी। इसके अलावा बात करेंगे UPSSSC की अन्य भर्तियों के बारे में, अन्य भर्तियों की जानकारी भी दी जाएगी इस वीडियो में। इसके अलावा यूपी पुलिस परीक्षा सेंटर में बदलाव किया गया है, इसका OFFICIAL NOTICE जारी किया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल परसों में ही इसका एग्जाम होने वाला है। तो पूरी जानकारी दी जाएगी, वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, पूरी बात समझ आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या इसमें। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे यूपी पुलिस, UP CONSTABLE का जो एग्जाम होने वाला है कल ही परसों में, और बहुत से लोगों के परीक्षा सेंटर में बदलाव कर दिया गया है और लोगों को जानकारी नहीं होगी तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए ये OFFICIAL NOTICE जारी किया गया है और मैंने ये टेलीग्राम पे कल रात को ही डाल दिया था और ये 15 फरवरी 2024 का ये नोटिस है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है 17-18 को, इसमें कुछ सेंटर में बदलाव किया गया है, जहाँ पे ये जनपद कौशाम्बी, गाजियाबाद, सीतापुर, संभल के निम्न परीक्षा केंद्रों में प्रवेश पत्र पर अंकित नाम एवं पता निम्नवत बढ़ा पढ़ा जाए। तो यहाँ पे ये देखिए जनपद का नाम जो है कौशाम्बी, गाजियाबाद, सीतापुर, संभल, लखीमपुर, और इसके अलावा ये जो पहले सेंटर थे परीक्षा केंद्र का पूर्व में अंकित नाम, तो यहाँ पे अब ये सेंटर बदला गया है, परीक्षा केंद्र का पूर्ण नाम एवं सही पता, तो ये इसको इस तरह पढ़ा जाए, ठीक है, ये लिखा हुआ है साफ साफ। इसके अलावा अभ्यर्थियों को, इसके अलावा लोगों के पास ये ईमेल भी आया है और ये आपके जो एडमिट कार्ड हैं उनको री डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ the dear candidate due to slight change in exam centre information please kindly re download your admit card, regards U P P R P B. तो आप लोगों को एक सूचना अपनी तरफ से एडवाइस देना चाहता हूँ, आप लोग घर से निकलने से पहले एक बार एडमिट कार्ड जो है वो फिर से आप लोग डाउनलोड कर लें और उसमें देख लें, एक बार फिर से चेक कर लें कि आप लोग सही एड्रेस पे जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए ईमेल भी आ रहा है और OFFICIAL NOTICE भी जारी किया गया है। तो ये कल ही परसों एग्ज़ाम है, बहुत लोगों को जानकारी भी नहीं होगी, तो आप लोग इस वीडियो को शेयर कर दें और उनको जानकारी दे दें। वैसे यूपी पुलिस की जानकारी इस वीडियो बना के नहीं देता हूँ मैं, टेलीग्राम पे देता हूँ डेली, लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ। तो अब आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं UPSSSC के बारे में, UPSSSC OFFICIAL NOTICE के बारे में। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें UPSSSC आज ही कल में एक नोटिस जारी करने वाला है। कल मैंने वीडियो बनाया था, उसमें भी आपको जानकारी दी थी कि जेई की, जेई के जो रिजल्ट का काम है वो लगभग कंप्लीट कर लिया गया है, लेकिन इसमें दूसरी सूची भी बनाई जा रही है और ये दूसरी अनुपूरक सूची जो है आपको आज ही कल में देखने को मिल सकती है। सब कुछ ठीक रहा तो आज, नहीं तो कल, नहीं तो फिर नेक्स्ट वीक स्टार्टिंग में ही आप लोगों को इसका OFFICIAL NOTICE देखने को मिल जाएगा। इसी वजह से जेई के रिजल्ट में थोड़ा देरी भी देखने को मिल सकती है, थोड़ा लेट रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि अब सेकेंड लिस्ट जारी की जा रही है तो उसके हिसाब से बाद में काम किया जाएगा।
तो इसकी जो सेकंड लिस्ट है, अनुपूरक लिस्ट, ये आज ही कल में आप लोगों को देखने को मिल जाएगी या फिर नेक्स्ट वीक स्टार्टिंग में ही आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो जेई का OFFICIAL NOTICE अनुपूरक लिस्ट ये आपको सेकंड लिस्ट देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा आप लोगों को बता दें, दूसरी जो सेकंड लिस्ट आने वाली है वो आप लोगों को एसओ की, वो नेक्स्ट वीक तक आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। एसओ की सेकंड लिस्ट नेक्स्ट वीक तक देखने को मिलेगी UPSSSC की तरफ से। और सेकंड लिस्ट आने के बाद एसओ के रिजल्ट में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। तो इन दो भर्तियों के अलावा और किसी भी भर्ती की सेकंड लिस्ट आने की अभी न्यूज़ नहीं है। आगे कोई अगर अपडेट होगी सेकंड लिस्ट से रिलेटेड तो आपको बता दिया जाएगा। इसके अलावा आप लोगों को बता दें, बहुत से छात्र पूछ रहे थे यहाँ पे कंबाइंड टेक रिजल्ट के बारे में, तो मैंने आप लोगों को बताया था इसमें कुछ इशू आया है तो इस वजह से इसका रिजल्ट जो है रोका गया है। तो कंबाइंड टेक की बात करें तो इसमें कुछ पोस्ट हैं जिनका अधियाचन वापस मांग लिया गया है विभाग की तरफ से, जैसे सिविल क्राफ्ट और ट्रेसर की जो पोस्ट हैं इनका अधियाचन मांगा गया है अभी तक की जानकारी के अनुसार। तो इसमें पोस्ट घट सकती हैं आप लोगों की, OFFICIAL NOTICE जल्द ही देखने को मिल सकता है इसके संबंध में, और इसीलिए इसका रिजल्ट अभी रोका गया है। आगे इसमें जब आगे काम होगा तो जब भी रिजल्ट आने को होगा आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा UPSSSC जल्द ही जो रिजल्ट जारी करने वाला है वो मंडी और मंडी परिषद और बीडीओ का हो सकता है, जो कि फरवरी लास्ट या मार्च प्रथम सप्ताह तक आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, मंडी परिषद और बीडीओ का रिजल्ट, ठीक है। और इसके अलावा जो आपके एग्ज़ाम होने हैं वो अब इलेक्शन से पहले पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अब आपके एग्ज़ाम जो हैं इलेक्शन से पहले नहीं हो पाएंगे, क्योंकि बहुत ही कम समय रह गया है आचार संहिता लगने में। मार्च के पहले सप्ताह के बाद कभी भी आचार संहिता लग जाएगी, तो सारे एग्ज़ाम जो भी हैं आपके बीपीओ, ऑडिटर, जूनियर असिस्टेंट या जो भी हैं वो इलेक्शन बाद ही हो पाएंगे। इलेक्शन बाद कब तक हो पाएंगे ये भी अभी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि UPSSSC का काम बहुत ढीला रहता है। तो इलेक्शन के बाद तुरंत ही एग्ज़ाम नहीं लग जाएगा, उसके बाद भी थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। तो जब भी समय आएगा आप लोगों को बता दिया जाएगा। बहुत से छात्र कमेंट कर रहे थे जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग को लेके, तो आपको बता दें छात्र गए थे आयोग कल इस भर्ती के बारे में पता करने, टाइपिंग को लेके जानकारी लेने, तो वहाँ पे यही बोला गया है इसकी जो टाइपिंग है वो हम आचार संहिता में भी करवा सकते हैं, आयोग की तरफ से ये बोला गया है। बाकी आप लोग टाइपिंग करते रहिए, अगर कोई अपडेट मिलती है तो आप लोगों को बता दिया जाएगा। तो आप लोग मार्च को मान के अपनी टाइपिंग करते रहिए, और हो सकता है आपकी टाइपिंग जो है आयोग के कथनानुसार मार्च में ही आचार संहिता के बीच ही लगा दी जाए, ठीक है। तो उस हिसाब से आप लोग तैयारी करते रहिए। इसके अलावा आप लोगों को बता दें कि नई भर्तियों को लेकर इस वीडियो में कोई जानकारी नहीं देने वाला हूं, क्योंकि कल बता चुका हूं जो भी जानकारी है, और एक ही एक ही बात हर वीडियो में बोलना सही नहीं लगता। तो आप लोगों को नई भर्ती की जानकारी चाहिए तो आप लोग कल वाला वीडियो देख सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।